उत्री इस्राइल पर हिजगुल्ला के भीशन हमलों की वज़ा से अब ऐसा लग रहा है कि पीम बेंजमिन ने तन्याहू के सब्र का बांध तूट चुका है और उन्होंने हिजगुल्ला से आर पार की लड़ाई के लिए लेबनान पर चड़ाई को लेकर मनजूरी भी दे दी है वहीं हिजगुल्ला ने भी दो टूक कह दिया है कि अगर इस्राइली फोज लेबनान में घुसी तो वो दोबारा वापस नहीं लोट पाएगी हाला कि इस सब के बीच इसराइल और हिजगुल्ला के युद्ध की वज़ा से बड़ी तबाह ही आ सकती है इस बात में कोई दो राय नहीं है लेकिन इसराइल पर इसका कितना असर पड़ेगा ये अपने आप में सबसे बड़ा सवाल है क्योंकि आप इसराइल की पावर कंपनिया उन्हें तोर पर ले कह रही है कि हिजगुल्ला के साथ अगर इसराइल जंग में जाता है तो उसके पावर ग्रेड इस बोज़ को सहने के लिए तयार नहीं है और अगर इसराइल में 72 घंटे बत्ती गुल रहती है तो इसराइल रहने लायक नहीं बचेगा दरसल ये बात इसराइल की बिजली कंपनी नोगा के सीई-ओ शाओल गोल्स्टाइन ने कही है उनका कहना है कि हम असल युद के लिए तयार नहीं है हम एक कालपनिक दुनिया में जीते हैं जो मेरी आँखों में है इसराइल 72 घंटे बिना बिजली के बाद रहने योग्य नहीं रहेगा आप सारे इंफ्रस्ट्रक्चर को देखिए अप्टिकल फाइबर, बंदरगा और मैं समवेदन शील चीजों में नहीं जाऊंगा हम अभी अच्छी जगा पर नहीं है अगर नसर अल्ला इसराइल के पावर ग्रिट को ठब करने का फैसला करते हैं तो उन्हें केवल फोन उठा कर बेरूत के पावर ग्रिट के प्रमुख को कॉल करना होगा जो इसराइल के समान है अच्छी बात यह है कि हमने इसराइल इलेक्ट्रिक कंपनी के साथ मिलकर सुरक्षा में बहुत निवेश किया है हाना कि शाउल के इस बयान पर इसराइल में जबरदस्त बवाल मचा है इसराइल की इसराइल Erfolg कंपनी ने शाउल के बयान की जम कर आलोजना की है कंपनी का कहना है कि सीएयों ने जो टिपड़ी की है वो बहुत ही गैर जिम्मेदाराना और हकीकत से परे और डर पैदा करने वाली है हाला कि नूगा कमपनी ने आधिकारिक रूप से CEO शॉल के बयान से खुद को अलग कर लिया है नूगा कमपनी ने कहा कि वो आपात स्थितियों के लिए इसराइल के बिजली शेत्र की तैयारी के संबन्द में कमपनी के पेशेवर आकलन का प्रतिनिध्युत नहीं करते है वहीं इसराइल के उर्जा और इंस्फरस्ट्रक्चर मंत्राले ने दो टूक कह दिया है कि इसराइल का पावर ग्रेड मजबूत और सभी तरह के हालातों से निपटने के लिए तैयार है आपको बता दे कि हिजबुल्ला प्रमुख हसन नसरला ने चेतावनी देते हुए कहा था कि युद्ध के हालातों में गैलिली पर आकरमन अभी भी विचारा धीन है वहीं इसराइल के सेना प्रमुख ने उत्री इसराइल की यात्रा के दौरान हिजबुला को चेतावनी दी थी कि अभी वो इसराइल की सेन्य और खूफिया ताकतों से अंजान है